सब्सक्राइब करें एलपटेल चैनल को और बेल आइकन दबाएं किसानी संबंद जनकारी यूट्यूब पर देखने के लिए नश्कार किसान भाईयो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल एलपटेल में आज हम बात करेंगे turbo और non-turvo engine में से कौन सा टेक्टर खरीदना चाहिए काफी किसान भाईयो के बीच में ये question जरूर आता हुआ कि जो ठर्वो इंजिन है और non-turvo engine में difference क्या है और अगर अगर सेम HP का आप टेक्टर ले रहे हैं जो कि 45hp का जैसे example पर ले लेते हैं 45 hp का आप turbo engine वाला detector देख रहे हैं और 45 hp का आप non turbo engine देख रहे हैं तो आपको कुन सा उसमें से select करना चाहिए जिससे कि आपको ज़्यादा फायदा रहे और आपकी किसानी में फायदा हो तो मैं आपको सबसे पहले turbo के बारे में बता देता हूँ जाती है engine के इस तरीके से engine की जो efficiency है वो बढ़ जाती है मतलब ज़्यादा हवा intake होती है उससे ज़्यादा अच्छी power डिलेवर करता है और इस प्रकार से turbo काम करता है turbo से ये फायदा है कि आप कम size में ज़्यादा अच्छी power ले सकते हैं मतलब एक same size का engine है जो की normal भी है और एक turbo लगा हुआ है तो turbo जो engine है वो उसकी 5-6 HP power बढ़ा देगा जिससे कि आपको ज़्यादा अच्छी power मिलेगी और काफी फायदा रहता है लेकिन अगर बात आए कि same HP का आप ले रहे हैं अब अगर बात करें टर्वो से हमें क्या फायदे है तो अगर टर्वो से आप देखेंगे तो engine की जो efficiency है मतलब जो ताकत होती है वो थोड़ी बढ़ जाती है दूसरी बात यह होती है कि टर्वो से जो backup torque होता है वो भी कम नहीं होता और RPM drop की जो problem होती है वो भी कम हो जाती है इस तरीके से टर्वो हमेरे को फायदा देता है लेकिन इसके कुछ नुकसान भी है जो कि मैं आपको बता देता हूँ तो सबसे बड़ी बात यह होती कि टर्वो के कारण जो है आपको maintenance वाली service है वो एकदम exact करानी होती है क्योंकि टर्वो की जो housing होती है मतलब जो टर्वो लगा हुआ रहता है उसके अंदर हमेसा oil flow होता है जो कि engine के अंदर से जाता है तो अगर वो engine के अंदर से oil जाता है तो और बार बार आप maintenance नहीं करते हैं मतलब आप oil समय से change नहीं कराते हैं तो आपकी जो टर्वो housing है वो गड़वर हो सकती है इस तरीके से engine में काम आ सकते हैं दूसरी अगर बात की जाते है जो engine है इसकी life कम हो जाती है टर्वो लगाने से आप पूछेंगे क्यों कम हो जाती है तो उसका भी मैं आपको कारण देते था हूँ क्या होता है कि जब टर्वो हवा आती है तो मतलब आपको ज़्यादा हवा compress करनी है ज़्यादा हवा compress करने के लिए आपको piston की जो power है बूभी ज़्यादा लगानी पड़ेगी इस तरीके से सभी unit की जो ताकत है उसको ज़्यादा लगेगी इसलिए उसकी जो life है मतलब जो engine की total life होती है वो कम हो जाएगी लेकिन इससे आपकी performance जो है वो बढ़ दाती है यह उसका फादा भी कह सकते हैं तो यही सब कुछ है टर्वो के बारे में अगर मेरी opinion ली जाए कि अगर 45 HP का आपको टर्वो और non-turvo engine मिल रहा है तो आप कौन सा select करेंगे तो मैं non-turvo ही select करूँगा क्योंकि उसके कुछ एक फायदे हैं सबसे बड़ा फायदा यह है कि वो लंबी life के लिए होता है दूसरी बात यह होती है कि उसके RPM कम होते हैं और उससे हमें फायदा रहता है कि काफी अच्छा काम करता है और तीसरी बात ही होती है कि जो हमारे diesel consumption per acre के हिसाब से हम calculate करते हैं तो उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जो non-turvo engine है वो हमको profit देता है साथ यह अगर performance देखेंगे तो थोड़े lag मिलेगा आपको turbo से मतलब turbo वाले जो engine होता है उसकी ताकत थोड़ी जादा रहती है लेकिन अगर non-turvo है तो कोई दिक्कत नहीं होती वैसे भी हमें कौन से जादा ताकत लगा कि कोई बड़ा काम करना है हमें हमारे खीत की जुताई करनी है जो कि same hp के segments अगर करवाएं तो हम non-turvo जादा अच्छा समझ सकते हैं तो यही सब कुछ है turbo और non-turvo के बारे में अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे like करें और channel को subscribe करना ना भूले धन्यवाद